महराज स्री के चरण में त्रह बार नमोस्तू, नमोस्तू, नमोस्तू महराज जी, सीता जैसी आदर्स नारियों से हमारी पौराणी कताएं भरी हुई है सीता जैसी आदर्स नारियों से हमारी पौराणी गाताएं भरी हुई है बरतमान परिवेश में आदर्स नारी की क्या परिभाशा है क्योंकि वो तो आज संभो नहीं है वैसा होना देखे बात बिलकुर सही कहा है कि सिता जैसे आदर्स नारीयों से हमारी पौरानी गाता है भरी है बरतमान में एक आदर्स नारी की परिभासा पूछी और कहा आज सीता जैसा जीवन बहवारिक नहीं है तो मैं आपकी बात को और जोड़ कर कहता हूँ आज सीता जैसे चुनोतियां और समश्याएं भी नहीं ना तो आज सीता का वनवास होता है न सीता को अगनी परिख्षा देने की नौबत है परिस्थितियां बदल गई लेकिन आपने पूछा है कि एक आदर्स नारी का आदर्स क्या होना चाहिए मैं एक कहूंगा कि नारी में नार्योचित गुनों का समावेश होना ही एक आदर्स नारी की सबसे बड़ी पहचान है बिड़मना ये है कि नारी ससकती करन के नाम पर नारी को नारी रखने की जगा नर बनाने की होड लग रही है नारी नर बनने की कोशिश में लगी है नर वो बनने ही पा रही है नारी वो रहने ही पा रही है आखिर ऐसा क्यों आज की नारी ये क्यों सोचती है कि मैं नर जैसे कर्म करके ही अपने जीवन को सफल बनाऊंगा उस ये क्यों शमज में नहीं आता कि प्रकृति में जितना इस्थान नर का है नारी उससे कहीं कम नहीं है और नारी के अंदर जो नारी शुलब गुन है वो पूर्सों में तीन काल में नहीं आ सकते तो एक नारी अपने प्राकृतिक जीवन को जीते वे नारी उचित कर्तब्यों का पालन करती है तो उससे बड़ा अच्छा उधरने कुछ नहीं हो सकता उसमें उसकी मर्यादा है लज के सवाल का उत्तर मैं एक ही लाइन में कहूंगा जिसके भीतर नारियों चित गुन समाविष्ट हैं मेरी दिश्टी में वही आदर्श नारी